हाय एवरीवन, स्वागत है आपका Rs creation study channel में। तो आज हम लोग जो है meg08 की एक नॉवल डिस्कस करने वाले हैं जो कि है A house for mr biswas. इसके जो राइटर हैं वो है V.S. Naipaul और ये पब्लिश्ड हुई थी 1961 में। तो ये जो नॉवल है ये बहुत ही ज़्यादा फेमस वर्क है और इसको जो है पोस्ट मॉडर्न लिटरेचर का वर्क माना गया है। और इस नॉवल को जो है बहुत सारे अवार्ड्स भी मिले थे। 1971 में इसको जो है मैन बुकर प्राइज़ अवार्ड मिला था और इसको जो है 100 best English novel of twentieth century में इसको जगह दी गई है, इसको टाइटल दिया गया है। और ये जो है एक ऑटोबायोग्राफिकल नॉवल है, मतलब इसमें ये जो राइटर हैं इन्होंने अपने फादर की लाइफ से इंस्पायर हो इंस्पायर होकर के ये जो Mr Biswas है इनकी ये जो इनका मतलब मेन प्रोटैगनिस्ट है, ये स्टोरी जो है इनके फादर से रिलेट करती है। तो अब हम स्टोरी देख लेते हैं। तो इस नॉवल की सेटिंग रखी गई है त्रिनिदाद नाम की जगह पे, जो कि यहाँ पर नहीं है, इंडिया में नहीं, इंडिया से बाहर है। तो इस कहानी का जो मेन प्रोटैगनिस्ट है हमारा वो है मिस्टर मोहन बिस्वास। ये जो प्रोटैगनिस्ट है ये एक इंडियन फैमिली से बिलोंग करता है और इसका जन्म जो है इंडिया से बाहर एक कहीं पर एक त्रिनिदाद नाम की जगह है वहाँ पर होता है। तो ये जो बच्चा है ये नया नया बच्चा पैदा होता है, रघु और बिप्ती। रघु इसके फादर का नाम होता है, बिप्ती मदर का नाम होता है। ये एक हिंदू ब्राह्मण फैमिली होती है। और जैसे ये पैदा होता है तो यहाँ पर एक पंडित होता है जो ऐसा बोलता है कि ये जो बच्चा है ये बहुत ही अशुभ है और बहुत ही अशुभ घड़ी में पैदा हुआ है, क्योंकि रात के टाइम में पैदा होता है और इसके हाथ में जो है छः उंगलियां होती है। तो पंडित कहता है कि ये जो बच्चा है आपके घर के लिए बहुत ज़्यादा मनहूस है और ये जो है मतलब आगे चल के आपके लिए पनौती बनेगा और आपकी जो फैमिली है वो उसको जो है रिस्क में डालेगा। तो जैसे ही पंडित ऐसा बोलता है तो पंडित बोलता है कि अब इस बात का जो है सिर्फ और सिर्फ एक ही उपाय है, आप इस बच्चे को जितना हो सके उतना जो है पानी और पेड़ों से दूर रखिए। इसके माँ बाप को ऐसा बोलता है, रघु और विप्ति को। रघु जो है एक शुगर केन फील्ड में काम करता है। तो ऐसे ही जब थोड़ा सा टाइम बीत जाता है और ये जो Mr Biswas है ये जो है थोड़ा बड़ा हो जाता है और इसका जो है इसका एक पड़ोसी होता है जो इस, इसको जो है अपने बछड़े का बच्चा जो है जिसका नाम होता है धारी, वो इस मोहन को चराने के लिए दे देता है। तो ये क्योंकि अपने फादर के साथ तो जाता नहीं काम पे, क्योंकि इसको लेके नहीं जाते हैं और इसके दो भाई होते हैं उनके साथ भी नहीं जा जा सकता है, तो ये सोचता है मैं कुछ ना कुछ काम कर लूँ। तो ये अपने पड़ोसी की जो बछड़ा होता है उसको चराने के लिए लेके जाता है। तो जब ये जो है बछड़े को चराने के लिए लेके जाता है तो उधर जो है इसको सबसे पहले ये, ये वहाँ पर जो है नदी देखता है, पेड़ देखता है बहुत सारे, और नदी में बहुत सारा पानी देखता है। इसने इतना पानी ज़िंदगी में एक साथ कभी नहीं देखा होता इकट्ठा, क्योंकि इसको दूर रखने के लिए कहा होता है पानी से। तो ये जो है ना उस नदी को देख करके उसको ही देखता रहता है, देखता रहता है और उसमें उसको देखने में मंत्रमुग्ध हो जाता है मतलब, और उसमें जो मछलियाँ हैं उनको देख रहा होता है। और उतने में जो गाय का बछड़ा होता है ना वो वहां से भाग जाता है और भाग करके जो है वो नदी में डूब जाता है कहीं दूर जा करके। तो जब जो Mr Biswas है इसको ऐसा लगता है कि मेरी वजह से जो बछड़ा है इसकी जान चली गई, तो अब अगर मैं घर जाऊंगा तो मेरा जो पड़ोसी है और जो मेरा फादर है वो मुझे बहुत डांटेंगे और पीटेंगे। तो वहीं छिप कर जो है बैठ जाता है जो Mr Biswas होता है। तो इतने में क्या होता है, जब ये घर लौटता ही नहीं है तो इसका फादर रघु इसको जो है वहाँ पर ढूँढने के लिए जाता है उस नदी के पास और वहाँ जा कर के सोचता है कि उसका जो बेटा है वो नदी में गिर गया है और ये जो है उसको ढूँढने के लिए नदी में छलांग लगा देता है और ये जो रघु होता है इसकी वहीं पर जो है मौत हो जाती है, ये मर जाता है। तो रघु के मरते ही जितने भी लोग होते हैं ना वो सब सोचने लग जाते हैं कि जो पंडित है उसकी भविष्यवाणी जो है सच हो गई और ये जो Mr Biswas है ये मतलब सच में इसमें ही अपनी फैमिली के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है, ये जो है मनहूस है और इसके कारण ही इसके फादर की जो है डेथ हो गई है। तो इस इनके फादर की डेथ होने के बाद इनकी जो फैमिली होती है वो पूरी तरह से तबाह हो जाती है, इनको अपना घर छोड़ना पड़ता है। क्योंकि ये जो Mr Biswas हैं इनके दो भाई दो भाई और एक बहन होते हैं। तो इनकी जो बहन होती है ना तो उन उनको जो है जो इसकी माँ होती है, इसकी एक बहन होती है तारा, जिसके कोई बच्चा नहीं होता, वो उसको अपने घर ले जाती है, उसके घर रहने के लिए भेज देते हैं उसको जो बहन होती है, मतलब ये, ये जो तारा होती है उसको अडॉप्ट कर लेती है और अपने घर में रखती है। लेकिन जो दो भाई और माँ के साथ और ये जो Mr Biswas है ये जो है रिलेटिवों के घर पे जा कर के रहते हैं। तो इसके बाद ये जो Mr Biswas है ये ज़्यादा स्कूल भी नहीं जा पाता है। तो इसके बाद ये जो है बहुत सी जगह पर जॉब करने की कोशिश करता है, लेकिन वो जो है ज़्यादा टाइम तक कहीं भी टिक नहीं पाता, उसको हर जगह से निकाल देते हैं, इसकी किस्मत ही ख़राब होती है। तो ये जो है इसे हर जगह से निकाला जाता है। इसके बाद इसको जो है अपना ये जो Mr Biswas है इसको अपना ओल्ड फ्रेंड मिलता है जो कि जो बहुत पुराना स्कूल का फ्रेंड होता है और ये जो है इसको एक पेंटिंग रिलेटेड जॉब दिलवा देता है, नौकरी लगवा देता है। अब ये जो Mr Biswas हैं, हनुमान House होता है एक, वहाँ पर गया होता है काम के लिए ये जो Mr Biswas है। और ये जो House होता है ना, इस ये बहुत बड़ी फैमिली होती है। इस फैमिली में जो है एक मिसेस तुलसी होती है और इसकी जो है चौदह बेटियाँ और दो बेटे होते हैं और बाकी दामाद इसके अलग होते हैं। तो इतनी बड़ी फैमिली होती है और रिच भी होते हैं काफ़ी। तो यहाँ पर एक दिन Mr Biswas जो है एक लड़की देखता है जो कि इस तुलसी की ही बेटी होती है, जिसका नाम होता है सामा। तो ये जो सामा है इसको देखती है और ये जो ये जो Mr Biswas है सामा को देखते हैं और जैसे इसको देखते हैं ना तो Mr Biswas जो है मतलब इनकी एज काफ़ी हो गई होती है, सोलह मतलब यंग एज में आ गए होते हैं, सत्रह अठारह साल की। तो ये जो है इस श्यामा को देखते ही इनको जो है फ्लर्ट करने की सूझती है कि मैं जो इसके साथ ऐसे ही कोई लव गेम खेलता हूँ। तो ये जो है सामा को जो है लव लेटर लिख देते हैं और जो है लव लेटर भेज देते हैं। अब ये जो लव लेटर Mr Biswas लिखते हैं ये हनुमान House के किसी फैमिली मेम्बर के हाथ में लग जाता है और ये लोग जो हैं ज़बरदस्ती इसको जो है शादी के लिए प्रपोज कर दे, कर देते हैं श्यामा के लिए।
और इस तुलसी हाउस के मेंबर्स को लगता है कि ये जो मिस्टर मोहन विश्वास है ये जो है उनकी बेटी से शादी करना चाहते हैं, क्योंकि इनके चौदह लड़कियां होती है तो इनको जहाँ भी लड़का मिलता है अपनी लड़कियों की शादी करवा देते हैं, क्योंकि इतनी सारी लड़कियों के लिए दूल्हे ढूंढना कोई आसान काम तो होता नहीं है। तो ये जो है इन इनकी शादी करवा देते हैं, जबकि Mr Biswas ऐसा चाहते नहीं है और ना ही मना कर पाते हैं, क्योंकि हालात ही ऐसे बन गए होते हैं कि Mr Biswas भी जो है उनको भी शादी के लिए हाँ करनी पड़ती है। और फिर जो है इसके बाद इन दोनों की शादी हो जाती है, जो Mr Biswas और श्यामा की। तो जैसे ही शादी होती है तो ये जो Mr Biswas होते हैं ये भी हनुमान हाउस में ही रहना स्टार्ट कर देते हैं, क्योंकि इसकी जो अपनी फैमिली होती है वो तो इसको मनुष्य मानती है और इसके पास अपना घर भी नहीं होता, तो ये जो है इन्हीं के साथ रह लेता है यहाँ पर। और ये जो है, लेकिन ये जो यहाँ की जो फैमिली होती है ना, इसका माहौल इसको बहुत अजीब फील होता है, बहुत अजीब लगता है, बहुत ऑकवर्ड लगता है, क्योंकि ये जो है बहुत बड़ी फैमिली होती है, चौदह लड़कियाँ होती हैं और उनके सारियों के दा, इनके जो दामाद है वो यहीं पर रहते हैं घर जमाई बन के। तो इस फैमिली में कम से कम मतलब बहुत सारे लोग होते हैं, तो ये जो है बहुत ज़्यादा ऑकवर्ड लगता है Mr Biswas को। और ये जो लोग होते हैं Mr Biswas के साथ जो है बिहेव भी अच्छा नहीं करते हैं। तब जो है Mr Biswas सोचते हैं कि उन्होंने जो है ये शादी जल्दबाजी में करके गलती कर दी है। तो अब इस फैमिली में जो है क्योंकि उनको ऑकवर्ड फील हो रहा है और ये जो फैमिली है ये बिल्कुल अजीब किस्म की फैमिली है और ये जो लोग हैं ये मतलब यहाँ मतलब ये जो है Mr Biswas को इतनी ज़्यादा भाव भी नहीं देते हैं, वैल्यू भी नहीं देते हैं और उनकी जो है फ्रीडम भी ख़त्म हो जाती है एक तरह से इस घर में। तो इस घर में अब एक आदमी होता है जिसका नाम होता है सेठ। ये जो सेठ होता है ये भी जो है ये इसी घर का जो है जमाई होता है, पद्मा होती है एक लड़की, उसका पति होता है। तो ये जो है सबसे पावरफुल आदमी होता है और काफ़ी बिजनेस वगैरह संभालता है इस फैमिली के। और इसके बाद जो इसके बाद जो पावरफुल आदमी होती है, जो औरत होती है, वो होती है मिसेस तुलसी, जो कि Mr Biswas की सास होती है, मतलब श्यामा की मदर होती है। और उसके बाद जो है गोविंद, चिंता, गो चिंता जो है इनकी बेटी है, गोविंद दामाद है और दो बेटे और होते हैं जिसमें से छोटा वाले का नाम होता है अवध और एक बेटा और होता है मिसेस तुलसी का। तो ये जो है अपने बेटों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखती है। तो एक दिन क्या होता है, जो Mr Biswas होते हैं और इनका जो है इस घर का जो बेटा होता है अवध, उसके साथ जो है बहुत ज़्यादा बहस हो जाती है और इवन यहाँ पर इस घर के लोग जो हैं Mr Biswas को पीट भी देते हैं और जो है घर से निकाल भी देते हैं, इतनी ज़्यादा बहस हो जाती है। अब ये जो है उस घर को छोड़ करके किसी दूसरे गांव में चला जाता है और वहाँ जा कर के एक स्टोर चलाने लगता है Mr Biswas. ये जो स्टोर होता है ना ये भी तुलसी फैमिली का ही होता है, क्योंकि इनकी फैमिली के पास बहुत सारी प्रॉपर्टी होती है। तो ये वहाँ पर जो है एक छोटे से घर में रहने लग जाते हैं और अपनी वाइफ को भी वहाँ ले जाता है। तो वहाँ पर इसकी वाइफ प्रेग्नेंट हो जाती है और उसकी जो है एक बेटी को जन्म देती है जिसका नाम रखा जाता है शबी। तो शबी नाम की बेटी होती है इसकी। तो अब कुछ टाइम के बाद जो है जो स्टोर का काम है ना ये भी Mr Biswas का जो है ठप हो जाता है, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने इससे उधार ले चुके होते हैं और एक मगरू नाम का एक ठग होता है जो इससे हमेशा उधार सामान लेकर के जाता है और बाद में जो है Mr Biswas को ही उसके ऊपर ही उल्टा केस करके उसको फंसा देता है। तो जिसके बाद जो है जो Mr Biswas होता है उसको वो जगह छोड़ करके भी एक ग्रीन वेल नाम की जगह होती है वहाँ पर जाना पड़ता है। तो ये जो इसकी वाइफ और इसकी जो अब इसका जो है एक और बेटा हो गया होता है जो कि होता है आनंद। तो इसकी वाइफ अपने दो बच्चों के साथ जो है वापस तुलस जो हनुमान House है वहीं पर चली जाती है रहने के लिए। तो Mr Biswas जो है ग्रीन वेल्स अकेले ही जाता है। तो अब ये जो ग्रीन वेल्स नाम की जगह होती है, यहाँ पर ये जो Mr Biswas है, इसको ये जो सेठ होता है ना, इसकी बहन का पति, ये इसको जो है ड्राइवर की जॉब दिलवा देता है। लेकिन यहाँ पर जो है घर जो है बहुत छोटा सा होता है इसके रहने के लिए, एक कमरा होता है और ये जो है बहुत थकाने वाला काम होता है। तभी एक दिन ये जो है न्यूज़पेपर पढ़ रहा होता है और इसकी इच्छा जागती है कि अब जो है कुछ भी हो जाए वो जो है अपना घर बनाएगा, क्योंकि उसे जो है अकेला रहना पड़ता है, वो जो है अपनी फैमिली को साथ में नहीं रख सकता है। जबकि उसकी इच्छा होती है कि उसकी फैमिली जो है एटलीस्ट एटलीस्ट उसकी जो बेटी है या फिर बेटा है वो तो उसके साथ रहें, लेकिन अभी तो ये जो है उनको अपने पास नहीं बुला सकता है। तो ऐसे में क्या होता है, इतनी टेंशन हो जाती है इसको, ये जो Mr Biswas होता है कि इसकी जो है हेल्थ बिगड़ जाती है और इसके कुछ दिनों के बाद इसका जो बेटा है आनंद, वो इसके साथ रहने के लिए आ जाता है। अब इसने जो है सारा पैसा जो है इसी घर में लगा दिया होता है और एक दिन इसका ये जो घर है ना, इसकी छत जो है तूफान के कारण उड़ जाती है और ये घर जो है तूफान के कारण जो है तबाह हो जाता है और ये जो है Mr Biswas फिर से बेघर हो जाता है। और अब जो है इसको जो है फिर से मजबूर होकर के तुलसी House में ही, मतलब ये जो हनुमान House होता है वहाँ पर ही जाना पड़ता है अपने बेटे के साथ। इसी दौरान इसकी हेल्थ जो है वहाँ पर रहते रहते कुछ सुधरने लगती है और इसी बीच इसकी जो है दो बेटियाँ और हो जाती है जो कि है मैना और कमला। तो दो बेटियां और हो जाती है, इसको और ज़्यादा टेंशन हो जाती है कि अब तो मतलब फैमिली बढ़ती ही जा रही है दिन प्रतिदिन और मेरे पास कमाई का कोई साधन नहीं है और ना ही घर है। तो ये जो Mr Biswas है एक दिन अपना सूटकेस उठा करके निकल पड़ता है घर से, ऐसे ही इसको पता नहीं होता जाना कहाँ है। तो ये जो है बस में चढ़ता है और पोर्ट ऑफ स्पेन में पहुंच जाता है। तो ये जो है अपनी बहन के पास चला जाता है, इसकी बहन वहाँ पर होती है और वहाँ पर जो है एक लोकल न्यूज़पेपर में जो है ये जो है एडिटर का काम करने लग जाता है। तो ये जो है न्यूज़ रिपोर्टर बन जाता है, पेपर का न्यूज़ रिपोर्टर। तो अब इसकी सैलरी जो है यहाँ पर इसको अच्छी खासी सैलरी मिलने लग जाती है कुछ टाइम के बाद और ये जो है अपनी फैमिली को भी उधर ही बुला लेता है कि तुम लोग जो हो मुझे सैलरी अच्छी मिलती है, तुम लोग चाहो तो यहाँ पर आकर के रह लो मेरे साथ और आ जाओ इधर। तो इसकी फैमिली जो है वहाँ पर चली जाती है पोर्ट ऑफ स्पेन। लेकिन कुछ टाइम के बाद जो है मिस्टर मोहन की ये जो जॉब होती है ना, ये भी ठप होने लग जाती है, मतलब इसका काम जो अच्छे से चलता नहीं है, चटपटी खबरें लिख नहीं पाता है। तो इसके बाद जो है इसकी जॉब जो है फिर से इसके हाथ से निकल जाती है और जो इसने घर बनाया होता है, घर के ऊपर पैसा लगाया होता है, वो उसको भी जो है आग लग जाती है और ये फिर से बेघर हो जाता है और इसकी फैमिली जो है फिर से बेघर हो जाती है। और इन इन लोगों को फिर से जो है वापस जो है हनुमान House में ही जाना पड़ता है।
तो अब जो है जैसे जैसे टाइम बीतता जाता है और इसके बच्चे जो है बड़े हो जाते हैं और इसका बेटा और बेटी जो है कॉलेज जाने लग जाते हैं, तो ये जो Mr Biswas है इसको बहुत ज़्यादा टेंशन होने लग जाती है और ये जो है फिर से अपने लिए जॉब ढूंढने के लिए चल पड़ता है। और इस बार इसे जो है कम्युनिटी वेलफेयर के ऑफिस में जो है जॉब मिल भी जाती है और इसकी सैलरी भी अच्छी, इसको वहाँ पर सैलरी भी अच्छी मिल जाती है। तो ये जो है एक बार फिर से जो है एक अब ये जो है कार खरीद लेता है और इससे जो है इसके हनुमान हाउस में थोड़ी सी मतलब इज्जत बढ़ जाती है, थोड़े लोग जो है वैल्यू करने लगते हैं इसको। तो अब जैसे ही कुछ टाइम बीतता है, ये जो मिसेस तुलसी का बेटा होता है अवध, ये भी जो है इंग्लैंड से अपनी पढ़ाई करके जो है स्टडी कंप्लीट करके जो है घर वापस लौट जाता है। तो अब घर वापस आते ही ये जो है फिर से मिस्टर मोहन को जो है आ, मिस्टर मोहन विश्वास को उस घर से निकाल देता है, क्योंकि इन दोनों की नहीं बनती, इनकी पास्ट में झगड़ा हुआ होता है, फाइट हुई होती है। और उस क्योंकि उस घर के ऊपर ये जो अवध होता है, अब ये जो है मालिकाना हक जमाता है, जो मिसेस तुलसी है इसकी थोड़ी मतलब चलना बंद हो जाती है। तो यहाँ पर क्या होता है कि अब जो है Mr Biswas सोच लेता है कि अब तो मैं अपना घर बना के रहूँगा, ये कैसी ज़िंदगी है, कभी कोई बाहर निकाल रहा है, कभी कहाँ से कोई बाहर निकाल रहा है, कभी कहीं पे कुछ हो रहा है। तो ये जो है पक्का मन बना लेता है कि ये जो है घर बना के रहेगा। और ये जो अवध होता है ये जो है इसकी फैमिली को भी, इसकी मतलब अपनी बहन और अपने जो इसके बेटा बेटी होते हैं सभी और आनंद मिस्टर मोहन के, इनको भी अच्छे से ट्रीट नहीं करता है। तो एक दिन क्या होता है, Mr Biswas से जो है एक दिन एक आदमी मिलने आता है जो कि एक क्लर्क होता है और इसको जो है अपना घर बेचना होता है। तो Mr Biswas जो है बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हो जाते हैं और उस घर को खरीदने के लिए तैयार हो जाते हैं। और Mr Biswas जो है थोड़ा पैसा इधर उधर से उधार लेकर के जो है उस घर को जैसे तैसे करके खरीद लेते हैं। लेकिन वो जो घर होता है ना वो ज़्यादा अच्छी कंडीशन में नहीं होता है, वो बहुत अजीब सा घर होता है, ज़्यादा अच्छा नहीं होता है। लेकिन इसकी पूरी फैमिली जो है इसके साथ मिल करके उस घर को जो है अच्छे से रिपेयर करते हैं और यहाँ पर अब जो है रहने लग जाते हैं ये सारी की सारी फैमिली। अब इसी बीच जो है मिस्टर मोहन के जो बेटा बेटी हैं ये जो है बाहर पढ़ने चले जाते हैं फ़ॉरेन में। और ये जो श्यामा होती है अब ये भी अपने पति की रिस्पेक्ट करने लग जाती है एंड में, पहले इतनी ज़्यादा नहीं करती है, लेकिन अब ये Mr Biswas, अब लेकिन क्या होता है अब Mr Biswas की जो है हेल्थ बिगड़ने लग जाती है और इनको जो है दो हार्ट अटैक आ चुके होते हैं। और इनकी जो बेटी है वो भी एब्रॉड से वापस आ जाती है सभी, और वो जो है यहाँ पर आकर के जॉब करने लग जाती है और अच्छी खासी सैलरी कमाने लग जाती है। लेकिन इसके कुछ ही टाइम के बाद जो ये जो Mr Biswas होते हैं इनको एक और हार्ट अटैक आता है और, और इनकी जो है मौत हो जाती है इसी घर में, अपने घर में। लेकिन ये जो Mr Biswas होता है ना, इसके मरते मरते भी इसके मन में एक सुकून होता है कि वो जो है अपनी फैमिली को जो है किसी और के घर में और किसी और के सहारे छोड़ करके नहीं जा रहा है, उनके पास जो है अब अपना घर है। और ये जो है 46 ईयर की एज में ही सही, लेकिन अपने खुद के घर में जो है शांति से मरा, मतलब इसको सेटिस्फेक्शन होती है। तो ऐसे लास्ट में ये जो इंसान होता है ये अपने हार्ड वर्क से जो है अपनी लाइफ को जो है चेंज कर देता है और खुद की जो अपनी फैमिली की लाइफ को भी चेंज कर देता है।
तो ये जो नॉवल है इसके जो मेन थीम है वो है एक तरह से अपनी आइडेंटिटी ढूंढना, जो कि सिंबलाइज्ड की गई है हाउस के साथ, और सोशल स्टेटस ढूंढना, बाकी एजुकेशन, वर्क और फैमिली, जेंडर और जो है ऑपरेशन। तो ये सारे जो है इसके थीम्स हैं, आप जो है इनके ऊपर काम कर सकते हैं, इनको अच्छे से पढ़ लीजिए। आई होप आपको ये लेक्चर जो है बहुत अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। और ऐसे ही मिलते हैं ऐसे ही किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Bye bye.